High School Classes पर आपका फिर से स्वागत है। स्टूडेंट, जैसा कि आपको पता है, पिछले वीडियोज में हम चैप्टर फर्स्ट से लेके चैप्टर फोर तक के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको बता चुके हैं। यदि आप उन क्वेश्चंस को नहीं देखे हैं तो प्लीज़ जाकर आप देख लें। इसके बाद चैप्टर फाइव के वीडियो लेक्चर को देखिए। तो स्टूडेंट, जैसे कि आपको पता है, समांतर श्रेणी से लगभग पाँच नंबर का क्वेश्चन आएगा, ठीक है। तो पाँच नंबर में तीन नंबर का तो ऑब्जेक्टिव आएगा और एक नंबर का आपका शॉर्ट आंसर आएगा, मतलब दो नंबर का आंसर आएगा, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है, किसी एपी में यदि डी बराबर माइनस चार है, एन बराबर सात है, तो ए एन और ए एन का मान चार है, तो हमें ए बताना है, ठीक है। तो स्टूडेंट आपको पता होगा जो ए एन होता है मतलब यंथ टर्म, मतलब यनवा पद क्या होता है, A plus N minus one into D, ठीक है। हम क्या करेंगे, हमें ए एन का मान पता था, ए का मान पता था, एन का मान पता था, डी का मान पता था, ठीक है। हम सारी वैल्यूज रख देंगे, हमें ए का मान निकालना था तो ए की जगह में ए ही रहने देंगे। इसको थोड़ा सा हम कैलकुलेट करेंगे तो फोर का फोर ही रहेगा, seven minus one into minus four करेंगे माइनस ट्वेंटी फोर, इसका ट्रांसपोज करेंगे, पक्षांतर करेंगे तो ए का मान कितना आ जाएगा ट्वेंटी एट। तो आपका करेक्ट आंसर स्टूडेंट निकल के आएगा ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट पर आपको टिक कर देना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, किसी एपी में यदि ए बराबर तीन दशमलव पाँच, डी बराबर जीरो, एन बराबर एक सौ एक, तब ए एन का मान क्या होगा, ठीक है। हमें पता है ए एन का जो फार्मूला होता है वो होता है A plus N minus one into D. देखिए यहाँ पे ए का मान तीन दशमलव पाँच है, एन का मान एक सौ एक है और डी का मान शून्य है तो शून्य, ये पूरा टर्म शून्य हो जाएगा, तो ए एन का मान हमारे पास फाइनली बचेगा तीन दशमलव पाँच, तो आपको तीन दशमलव पाँच पर टिक कर देना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, संख्याओं की सूची दस माइनस छः माइनस दो दो किस में है, समांतर श्रेणी में है कि नहीं। देखिए चार ऑप्शन है, तो पहले तो हम ये देखेंगे समांतर श्रेणी में है कि नहीं। तो कैसे चेक करते हैं, सेकेंड टर्म में से फर्स्ट टर्म को माइनस करेंगे, थर्ड में से सेकेंड टर्म को और फोर्थ में से थर्ड टर्म को, और इनका डिफरेंस देखेंगे, मतलब कॉमन डिफरेंस। तो आप देख सकते हैं तीनों का जो कॉमन डिफरेंस आ रहा है, सार्व अंतर सेम आ रहा है, सार्व अंतर सेम है मतलब ये जो है किसमें है, एपी में है, समांतर श्रेणी में है, ठीक है। जहां डी, डी का मान कितना है, चार है, सभी का सार्व अंतर चार आ रहा है, इस वजह से आपका नंबर ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, एक एपी माइनस पांच माइनस पांच बटे दो जीरो पांच बटे दो का ग्यारहवां पद, तो ग्यारहवां पद क्या होगा स्टूडेंट, ग्यारहवां पद आपका होगा ए प्लस टेन डी, ठीक है। पहले तो हमें क्वेश्चन में पता था ए बराबर माइनस पांच, डी के लिए हम क्या करेंगे, सेकेंड टर्म में से फर्स्ट टर्म को माइनस कर देंगे, तो डी का मान आ जाएगा फाइव अपॉइंट टू। अब हम जानते हैं जो ग्यारहवां पद होगा क्या हो जाएगा, ए प्लस नाइन डी होगा, तो ए का मान माइनस पाँच है, टेन डी का मान पाँच बटे दो है, इसको कैलकुलेट करेंगे तो आंसर will be twenty. तो करेक्ट आंसर स्टूडेंट कितना हो जाएगा, ट्वेंटी पर आपको टिक कर देना ऑप्शन नंबर बी।
अगला क्वेश्चन है, एक एपी का प्रथम पद माइनस दो है और सार्व अंतर माइनस दो है कि प्रथम चार पद होंगे। देखिए फर्स्ट टर्म माइनस दो है और उस पर माइनस दो हमें माइनस करना है, ठीक है। तो यदि फर्स्ट टर्म माइनस दो है तो सेकेंड टर्म माइनस फोर होगा, थर्ड टर्म माइनस सिक्स होगा और फोर्थ टर्म क्या होगा, माइनस एट। तो ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है ten seven four dash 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 का दसवां पद, हमें पता है दसवां पद होगा ए प्लस नाइन डी। यहाँ पे ए की वैल्यू है टेन और डी की वैल्यू कितना है, सात में दस घटाएंगे माइनस तीन आएगा, तो नाइन डी मतलब नाइन इंटू थ्री तो माइनस ट्वेंटी सेवन और प्लस टेन तो कितना आ जाएगा, माइनस का सेवनटीन, ठीक है। कैसे सॉल्व करना आप देख सकते हैं। आ, A plus ten D formula, A दसवां पद निकालना था मतलब ए प्लस नाइन डी निकालना था, तो ए की वैल्यू टेन, नाइन, डी की वैल्यू माइनस थ्री, इसको कैलकुलेट करेंगे तो minus seventy will be right answer, right. अगला क्वेश्चन है A P minus three minus one point two और टू का ग्यारहवां पद, ठीक है। तो इसको आप खुद से सॉल्व करिएगा, ये आपके लिए होमवर्क है। इसका ऑप्शन आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, ठीक है, मतलब ट्वेंटी टू हो जाएगा, ठीक है। आप देख सकते हैं सारे क्वेश्चन का आंसर आप मैच कर सकते हैं सही है कि नहीं, ठीक है। मूव करते हैं अगले क्वेश्चन पे। तो अगला जो क्वेश्चन आपका एक एक नंबर का आएगा वो आएगा रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, ठीक है। देखिए तो रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, हम ये क्वेश्चन देख ही लेते हैं। चलिए, तो पहला क्वेश्चन है, देखिए क्या क्वेश्चन है, जब किसी अनुक्रम के पदों को किसी नियम द्वारा लिखा जाता है उसे क्या कहते हैं, तो उसे श्रेणी कहते हैं। क्या कहते हैं, श्रेणी। आपको श्रेणी राइट कर देना है, ठीक है। ये आपके सामने श्रेणी लिखा हुआ है। अगला क्वेश्चन है, वह अनुक्रम जिसका प्रत्येक पद अपने पूर्ववर्ती पद से एक निश्चित अंतर रखता है उसे क्या कहते हैं, समांतर श्रेणी कहते हैं, ठीक है। तो आपको समांतर श्रेणी लगा देना है। अगला क्वेश्चन है, समांतर श्रेणी के किसी पद का उसके पूर्ववर्ती पद में अंतर क्या कहलाता है, सार्व अंतर कहलाता है या कॉमन डिफरेंस कहलाता है, ठीक है। अगला है, कोई तीन राशियां समांतर श्रेणी में हो तो माध्य वाली राशि शेष दो राशियों का क्या कहलाती है, समांतर माध्य कहलाती है, ठीक है। तो आपको क्या लिखना है स्टूडेंट, समांतर माध्य, ठीक है। अगला है, एक समांतर श्रेणी का प्रथम पद ए है तथा सार्वंतर डी है तो उसका एनवा पद आपको पता होगा क्या होता है, A plus N minus one into D, ठीक है। ये आपके सामने लिखा हुआ है, आप इसको राइट कर दीजिएगा, ठीक है। अगला है समांतर श्रेणी three upon two, one upon two, minus one upon two, minus three upon two में सार्वंतर डी। तो सार्वंतर डी निकालना मतलब सेकेंड टर्म से फर्स्ट टर्म आपको माइनस करना है, तो वन अपान टू में three upon minus three upon two minus करेंगे तो माइनस टू अपान टू आएगा, मतलब माइनस वन आएगा, तो माइनस वन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखिए ये दोनों क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ चुके हैं 2022, 2019 और ये लास्ट वाला क्वेश्चन 2023 में आया। क्या बोला था, एपी पाँच दस पंद्रह का दसवां पद, देखिए ये पाँच का मल्टीपल लिखा हुआ है तो दसवें नंबर पे क्या आएगा, पचास आएगा, तो करेक्ट आंसर आपका पचास हो जाएगा। विदाउट फार्मूला इसको आप कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। चलिए चलते हैं सही जोड़ी पे। तो सही जोड़ी में भी आपका यही सब है, ठीक है, two minus two minus six minus ten, इसमें क्या बोला है डी। देखिए हमें क्या बताना था, डी बताना था, तो हम टू से माइनस टू पर गए, ठीक है, मतलब कितना आगे गए माइनस फोर, तो माइनस डी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, माइनस फोर हो जाएगी। अगला है देखिए इस पर देखिए ए की वैल्यू जीरो, ए टेन की वैल्यू सिक्स है, ठीक है, तो हमें क्या बताना है, डी बताना है। तो देखिए मैं सीधा इसका आपको सोल्यूशन बता लूंगा, इसको आप डिटेल करते रहिएगा। फर्स्ट का बी से मिला देना है, डी बराबर माइनस फोर, सेकेंड का आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, डी बराबर टू, थर्ड का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा टू अपान थ्री, और फोर्थ का हो जाएगा ए, ए पर आपको टिक कर देना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, सत्य और असत्य, ठीक है, ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में आ चुके हैं, आप देख सकते हैं 2022 में आया है, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है, समांतर श्रेणी के पद पर सदैव बढ़ते क्रम में होते हैं। स्टूडेंट तो जरूरी नहीं है कि समांतर श्रेणी के सारे पद जो है बढ़ते क्रम, यदि आपका डी मतलब कि सार्वंतर ऋणात्मक है तो घटते क्रम में भी हो सकता है, मतलब फर्स्ट स्टेटमेंट आपका सत्य हो जाएगा, ठीक है। पांच और सात का समांतर माध्य, समांतर माध्य का मतलब दोनों को जोड़ के दो का डिवाइड करना, तो पांच और सात बारह में दो का डिवाइड करेंगे छह, मतलब ये सत्य है, ठीक है। अगला है, समांतर श्रेणी के किन्हीं दो पदों का अंतर सार्वंतर होता है, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। क्या लिखे, समांतर श्रेणी के किन्हीं दो पदों का अंतर सार्वंतर, तो स्टूडेंट किन्हीं दो पदों का नहीं, कॉन्जिक्यूटिव मतलब लगातार दो पदों का अंतर सार्वंतर कहलाता है, जिस वजह से स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा, असत्य हो जाएगा। समांतर श्रेणी दस पाँच और इसका बोला अगला पद शून्य होगा। देखिए यहाँ पे पांच का अंतर चल रहा है, पांच में पांच घटाएंगे तो जीरो हो जाएगा, मतलब ये स्टेटमेंट आपका ट्रू है, ठीक है। एक दो एक तीन समांतर श्रेणी में है, बिल्कुल नहीं है, क्योंकि एक दो के बाद फिर से एक आ गया तो असत्य हो जाएगा। समांतर श्रेणी दस सात चार का दसवां पद माइनस सत्रह है। देखिए ए बराबर दस है, डी बराबर सात में दस घटाएंगे माइनस तीन है, ठीक है। तो दसवां पद मतलब ए प्लस नाइन डी, तो नौ त्रिक सत्ताईस, मतलब माइनस सत्ताईस प्लस दस माइनस सत्रह, ये भी सही है, तो सत्य कर देना है आपको। इसके बाद जो आपके मेन क्वेश्चन है, ठीक है, देखिए दो हज़ार बीस और तेईस में आया है, एक शब्द या एक वाक्य में उत्तर दीजिए, ठीक है। देखिए आपको क्या करना है, इसका अगला पद बताना है, ठीक है। अगला पद क्या होगा, तो टू रूट टू फिर रूट टू, तो माइनस रूट टू हो जाएगा। पाँच दस पंद्रह का अगला पद आप आसानी आसानी से बता सकते हो, पाँच दस पंद्रह के बाद ट्वेंटी आएगा, बीस आएगा। कौन सी श्रेणी में है, तो समांतर श्रेणी में है। और इसको चेक करना है समांतर श्रेणी में है कि नहीं, तो दो टर्म रिपीट हो रहे हैं, मतलब नहीं है, ठीक है। अगला है, यदि किसी श्रेणी में पदों की संख्या सीमित ना हो तो उसे क्या कहते हैं, तो उसे क्या कहते हैं स्टूडेंट, उसे बोलते हैं अनंत श्रेणी, ठीक है, अपरिमित श्रेणी भी आप बोल सकते हो। समांतर श्रेणी का व्यापक पद, तो समांतर श्रेणी का व्यापक पद आपके पास होता है A, A plus minus D, A plus minus nine D, A plus ये होता है, ठीक है। किसी समांतर श्रेणी में n पदों का योग ज्ञात करने का सूत्र होता है n by two into two A plus n minus one into D, ये आपको राइट करना है, ठीक है। इसके बाद जो आपका अति लघु त्रिकोण क्वेश्चन आता है ना स्टूडेंट, दो दो नंबर का, तो पहला क्वेश्चन जो आता है आप देख सकते हैं, आता है निम्नलिखित में से प्रत्येक एपी के लिए प्रथम पद तथा सार्वंतर लिखिए। प्रथम पद मतलब फर्स्ट टर्म ही आपको लिखना है और सार्वंतर मतलब सेकेंड टर्म से फर्स्ट टर्म को माइनस करके जो आएगा वो लिख देना है। तो इसमें देखिए प्रथम पद तीन, इसमें प्रथम पद माइनस पाँच, इसमें प्रथम पद एक बटे तीन, ठीक है, इसमें प्रथम पद जीरो दशमलव छह। और डी कैसे निकालेंगे, सेकेंड टर्म से फर्स्ट टर्म को माइनस कर देना है। वन माइनस थ्री करेंगे माइनस टू आएगा, माइनस वन में माइनस फाइव माइनस करेंगे फोर आएगा, ठीक है। इसी तरह फाइव बाई थ्री में वन बाई थ्री माइनस करेंगे फोर बाई थ्री आएगा, ये वन पॉइंट वन आ जाएगा। तो ये सारे क्वेश्चन आपको प्रिपेयर कर लेना है, दो नंबर में डेफिनेटली आपके एग्जाम में देखने को मिलेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, देखिए अगला क्वेश्चन आपके सामने जो आता है वो आता है निम्नलिखित में से कौन सा एपी है, ठीक है, कौन कौन एपी में है, कौन कौन एपी में नहीं है। यदि एपी में है तो सार्वंतर बताइए। तो एपी में चेक करने का हमें क्या करना है, सेकंड से फर्स्ट टर्म को माइनस करना है, थर्ड से सेकंड और फोर्थ से थर्ड, मतलब प्रत्येक दूसरे पद के उसके पहले वाले पद को घटाना है, ठीक है। यदि ये सेम आ रहा है तो एपी में है और अलग अलग आ रहा है तो एपी में नहीं है। जैसे पहला नंबर देखिए, तीनों का अलग अलग आ रहा है तो एपी में नहीं है, ठीक है। सेकेंड नंबर देखिए, तीनों का सेम आ रहा है मतलब एपी में है, और एपी में है तो हमको सार्वंतर लिख देना है, जो भी सार्वंतर आ रहा है, ठीक है। इसी तरह मतलब ये सारे क्वेश्चन आपको प्रिपेयर कर लेने हैं, आप देख सकते हैं 2023 मतलब लास्ट ईयर के एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है। इसके बाद कुछ और क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में आते हैं, देख सकते हैं 2023 में आए हैं। क्या बोला गया था, दसवां पद ज्ञात कीजिए, तो आप आसानी से कर सकते हैं। दसवां पद मतलब ए प्लस नाइन डी, ए का वैल्यू दो है और डी का वैल्यू कितना है, सात में दो घटाएंगे पाँच, मतलब ए प्लस कितना हो जाएगा नाइन डी, तो टू प्लस नौ पन्ना पैंतालीस, मतलब कितना आ जाएगा फोर्टी सेवन। ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में आते हैं। इसमें बोला गया था कौन सा पद सेवेंटी एट है, 2022 में है, इसको भी अच्छे से आप प्रिपेयर कर लीजिए, ये भी आपके एग्जाम में आ सकता है, ठीक है। इसके बाद आ, एक और क्वेश्चन आपके एग्जाम में 2022 में पूछा गया, आप देख सकते हैं कौन सा पद माइनस एट्टी वन होगा, मतलब आपको ए एन दिया है, ए दिया है, डी दिया है, आपको एन की वैल्यू बतानी है। तो ए एन बराबर A plus N minus one into D में आप वैल्यू रख देंगे, कैलकुलेट करेंगे तो कितनी आ जाएगी एन की वैल्यू 35 आ जाएगी, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, इसको भी अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिएगा। इसके बाद एक क्वेश्चन आपके 2022 में आया, इसको भी आप प्रिपेयर कर लीजिएगा। क्या बोला गया है, एपी के तीसरे और नौवें पद क्रमशः चार और माइनस आठ है, तो इनका कौन सा पद शून्य होगा, ठीक है। तो ये देखिए थोड़ा सा लेंदी हो जाता है, तो दो नंबर में आने के चांसेस नहीं है इसके। बाकी जितना मैं बता दिया आप उतना ही अच्छे से सॉल्व कर लीजिए, तो दो नंबर के एग्जाम, अ, क्वेश्चन आप डेफिनेटली आसानी से हल कर लेंगे, ठीक है।
स्टूडेंट अब हम सीधा मूव करते हैं चैप्टर सिक्स मतलब कि त्रिभुज ट्रायंगल्स। इसे भी पाँच नंबर का क्वेश्चन आना है, मतलब कि दो या तीन नंबर का आपका ऑब्जेक्टिव आएगा, दो से तीन नंबर का, और एक क्वेश्चन आपका दो नंबर का आना है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। पहला, दो त्रिभुज समरूप होंगे यदि, ठीक है, तो त्रिभुज के संगत कोण बराबर हो, त्रिभुज की संगत भुजा आनुपातिक हो, त्रिभुज के संगत क्षेत्रफल बराबर हो, त्रिभुज के संगत कोण बराबर हो तथा संगत भुजा आनुपातिक हो। तो स्टूडेंट समरूप होने के लिए या तो संगत कोण बराबर हो या भुजा आनुपातिक हो, तो दोनों ऑप्शन में है, तो ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, यदि कोई रेखा किसी त्रिभुज को दो भुजाओं को समान अनुपात में विभाजित करती है तो यह रेखा तीसरी भुजा के समांतर होती है। यह कथन किसका है? तो ये कथन जो है ना स्टूडेंट, ये होता है थेल्स प्रमेय का, ठीक है, या इसी को हम क्या बोलते हैं, आधारभूत आनुपातिकता प्रमेय। तो थेल्स प्रमेय आपको टिक कर देना है। अगला क्वेश्चन है, समरूपता के लिए आवश्यक प्रतिबंध। तो कोण कोण कोण, यदि तीनों कोण बराबर हो तो समरूप होंगे, ठीक है। कोण कोण दो कोण बराबर हो तीसरा कोण भी बराबर, ये भी ठीक है। भुजा कोण भुजा, ये भी सही है। ये सभी, तो ये सभी आपको टिक कर देना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, एक त्रिभुज एबीसी की भुजाओं एबी और एसी पर क्रमशः दो बिंदु डी एवं ई इस प्रकार है कि एडी बराबर दो, बी डी बराबर तीन, बी सी बराबर इतना, और कंडीशन दिया है डी पहले है बी सी की, तो डी की लंबाई। स्टूडेंट जब इसको हम सॉल्व करेंगे थेल्स प्रमेय के थ्रू तो करेक्ट आंसर हो जाएगा थ्री। आपको थ्री पर ऑप्शन नंबर बी पर टिक कर देना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव पे चलते हैं। यदि त्रिभुज एबीसी समरूप है त्रिभुज ईडीएफ के एवं त्रिभुज एबीसी एवं डीईएफ समरूप नहीं है, तब निम्न में से कौन सा सत्य नहीं है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर सी पर आपको टिक कर देना है। बी सी इंटू डी किसके बराबर होगा, A B into E F के, आपको ऑप्शन नंबर सी पर करेक्ट कर देना है, ठीक है। यदि दो त्रिभुज ए बी सी एवं पी क्यू आर में A B upon Q R, B C upon P R, C upon P Q है, तो क्या हो जाएगा, P Q R C A B की क्या हो जाएगा, पैरेलल, क्या हो जाएगा, समरूप हो जाएगा, ठीक है। ये आपको टिक कर देना है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे स्टूडेंट। तो अगला क्वेश्चन जो आपका है वो है, देखिए ये भी आ, क्या लिखा है, दो त्रिभुज डी ई एफ एवं पी क्यू आर में डी बराबर है क्यू, आर बराबर ई, तो निम्न में से क्या सही होगा। तो आपको ऑप्शन नंबर बी पर टिक कर देना है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर होगा। त्रिभुज ए बी सी एवं त्रिभुज डी ई एफ में A B upon D E बराबर है B C upon E F D, तब ये दोनों त्रिभुज समरूप होंगे जब, ठीक है। तो आपको ऑप्शन नंबर सी पर टिक कर देना है, एंगल बी बराबर एंगल डी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, त्रिभुज एबीसी में ए बी बराबर इतना, ए सी बराबर इतना, तो कोण बी का मान कितना हो जाएगा, तो आपको ऑप्शन नंबर सी मतलब 90 डिग्री पर क्या कर देना है, टिक कर देना है, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे।
सभी वृत्त क्या होते हैं? तो स्टूडेंट सभी वृत्त समरूप होते हैं। देखिए एक खाली स्थान का जो प्रश्न है ना, मतलब रिक्त स्थानों के पूर्व, तो इसी चैप्टर से आएगा, ठीक है, I will guarantee it, ठीक है। सभी वृत्त क्या होते हैं? समरूप होते हैं। सभी वर्ग समरूप होते हैं। सभी समबाहु त्रिभुज समरूप होते हैं। भुजाओं की समान संख्या वाले दो बहु समरूप होते हैं यदि उनके संगत कोण बराबर हो तथा संगत भुजाएं क्या हो, अनुपातिक हो या समानुपातिक, ये आपको राइट कर देना है। सर्वांगसम त्रिभुज कैसे होते हैं? समरूप होते हैं, ये आपको देखिए 2022, 2023, 2022 इन पांचों प्रश्न को अच्छे से तैयार कर लेना है, ठीक है। सीधा हम चलते हैं सत्य और असत्य पर, ठीक है। एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में जरूर आता है, समकोण त्रिभुज में कर्ण सबसे बड़ी भुजा होती है, बिल्कुल सही बात है, सत्य है। दो समरूप त्रिभुजों की संगत भुजाएं समानुपाती होती है, ये भी सही है। समरूप त्रिभुजों का क्षेत्रफल सदैव बराबर होता नहीं होता है, छोटा बड़ा भी हो सकता है, ठीक है। यदि दो त्रिभुज समकोणिक हो तो त्रिभुज समरूप होते हैं, बिल्कुल सही बात है। पांचवा है, यदि किसी त्रिभुज में एक भुजा के समांतर एक सरल रेखा खींची गई तो अन्य दो भुजाओं को समानुपात में विभक्त करती है, बिल्कुल सही बात है। आधारभूत आनुपातिकता प्रमेय मतलब थेल्स प्रमेय। सभी वर्ग समरूप होते हैं, ये भी सही है। समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है एक बटे दो गुणे आधार गुणे शीर्षलंब, ये भी सही है, ठीक है। तो देखिए 2023, 2022, 2019 में क्वेश्चन आ चुके हैं, अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिएगा, ठीक है। अगला जो आपका क्वेश्चन है, देखिए एक क्वेश्चन जरूर आएगा शॉर्ट आंसर, तो क्या क्या क्वेश्चन आपको तैयार करने हैं। पहला तो ये समरूप है कि नहीं, इसको आप अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिएगा। इसके बाद आधारभूत आनुपातिकता प्रमेय का कभी-कभी स्टेटमेंट आ सकता है दो नंबर में, तो इसको भी लास्ट ईयर आया, आप देख सकते हैं, इसको भी अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिएगा। इसके बाद आधारभूत आनुपातिकता प्रमेय पर बेस्ड कुछ क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। देखिए ये आप देख सकते हैं, ये सारे क्वेश्चन आप अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिए, ठीक है। और क्वेश्चन मैं आपको शो कर रहा हूँ, इनको भी आप अच्छे से तैयार कर लीजिए, डेफिनेटली आपके एग्जाम में अच्छे नंबर आएंगे, ठीक है। ये 2022 में क्वेश्चन आ चुका है, इस क्वेश्चन को भी अच्छे से रेडी कर लेना है। इसके बाद कुछ क्वेश्चन और हैं, ठीक है। आ, जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूँ शॉर्ट आंसर, तो शॉर्ट आंसर में आप केवल इस, आ, ये वाले सवाल को हल कर सकते हैं, ठीक है, ये भी आ सकता है। बाकी इसके अलावा आप सारे क्वेश्चन स्किप कर दिए, कोई दिक्कत नहीं है। आप इतना कर लेते हैं स्टूडेंट तो डेफिनेटली पाँच और छह पार्ट से पाँच पाँच नंबर के क्वेश्चन आप आसानी से कर देंगे, ठीक है। तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।